नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy पे। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपीपीसीएस के RO ARO exam के बारे में, क्योंकि वो एग्जाम होना है 8 अप्रैल को और हमारे पास में बचते हैं लगभग में 25 दिन। तो 20, इस 20 से 25 दिनों में पहले अटेम्प्ट में एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए हमारी क्या strategy होनी चाहिए, क्या हमारी planning होनी चाहिए, cutoff कितना जाता है, हमें कितना स्कोर करना चाहिए, ये सारी चीजों को डिस्कस करेंगे सो that आप पहले अटेम्प्ट में ही इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकें। So guys, this is something about me. My name is Saurabh Gupta, BTech Electrical, 4 साल से ज्यादा एक्सपीरियंस है क्वांटम रीजनिंग पढ़ाने में और ओरायन लैब्स आईआईटी कानपुर में अभी मैं टीचिंग कर रहा हूं। और ये सारे EXAMS मैंने बैक टू बैक क्वालिफाई किए हैं। गेट 2 बार क्वालिफाइड हूं विद 98 परसेंटाइल। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। तो देखो यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे UPPSC समीक्षा अधिकारी एग्जाम के लिए। लास्ट के 30 दिन में हमारी Perfect strategy क्या होनी चाहिए, हाउ टू स्टडी, कैसे हमें पढ़ना चाहिए, व्हाट टू स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या-क्या हमें पढ़ना चाहिए, और हाउ टू प्लान, ये सबसे ज्यादा इस पर ध्यान देना है हमें कि हमें किस तरीके से planning करनी है इन दिनों की। तो देखो यहाँ पर exam pattern की बात कर लेते हैं सबसे पहले कि देखो ये एग्जाम जो होगा कितने स्टेप में होगा। सबसे पहले आपको प्रीलिम्स देना पड़ेगा, उसके बाद में आपको मेंस देना पड़ेगा, इंटरव्यू यहाँ पर नहीं होगा। तो आपके लिए बहुत बड़ी हेडेक कम होगी, आपको इंटरव्यू के लिए बिल्कुल भी टेंशन लेना नहीं है, इंटरव्यू यहाँ पर नहीं होगा। तो यहाँ पर सबसे पहला हर्डल है हमारा प्रीलिम्स। तो पहले हम लोग प्रीलिम्स के बारे में देखते हैं। देखो प्रीलिम्स की अगर बात करें तो प्रीलिम्स में आपके 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि पेपर 1 और पेपर 2 में पूछे जाएंगे। पेपर 1 में आपके जीएस के 140 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पेपर 2 में आपके हिंदी के 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसमें कैसे हमको स्कोर करना वो देखते हैं। देखो हमें सबसे जरूरी चीज ये जानना है कि हमारा टारगेट क्या है। यहाँ पर हम देखेंगे कि पिछले सालों में cutoff कितना गया है, क्योंकि cutoff मालूम होने का मतलब है कि हमें एक टारगेट पता रहेगा, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग स्टडी करेंगे। तो देखो 2013 की अगर बात करें हम तो 2013 में जनरल की cutoff गई थी 148 200 में से, ओबीसी की गई थी 148, एससी की गई थी 131 और एसटी की गई थी 117। लेकिन उन सालों में Negative marking नहीं था। लेकिन 2018 में जो आप एग्जाम देंगे उसमें Negative marking भी इंक्लूडेड है। अब 2014 की अगर बात करें तो 2014 में देखिए 2014 का cutoff जनरल कैटेगरी का मैं आपको दिखा रहा हूं 142 नंबर, 2013 में गया था 148 और 2014 में गया था 142। यहां से हमें यह पता चला कि लगभग 140 प्लस मार्क्स आपको स्कोर करने हैं।
लेकिन उन सालों में Negative marking नहीं था। अब बात करें इस बार की, यानी कि 2018 की, तो Negative marking इंक्लूड हो गया है, तो cutoff उतना ज्यादा तो वेरी नहीं करेगा। हाँ, 5-10 नंबर हम लोग कम कर सकते हैं। तो फिर भी अगर बात की जाए एक सेफ स्कोर की, तो सेफ स्कोर कितना होगा? लगभग आप मानकर चलिए 130 से 135 के बीच में आपका स्कोर अगर आ रहा है तो आप एक सेफ जोन में हैं। अब हमें एक टारगेट मिल गया कि हमें इतना स्कोर लाना है। अब हम डिसाइड कर पाएंगे कि हमें अपनी तैयारी में कितना और बूस्टअप करना है। तो यहाँ पर थोड़ी सी strategy देख लेते हैं कि जो आपका 140 नंबर का जीके पूछा जाएगा उसमें लगभग आप 100 स्कोर कर लें, और जो ये हिंदी पूछी जाती है 60 नंबर की, इसमें स्कोर काफी बच्चे बहुत अच्छा स्कोर करते हैं। आप इसमें 50 क्वेश्चन तक आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं, थोड़ा सा भी अगर आप सीरियस हैं तो। तो देखो कुल मिलाकर 150 होते हैं, बाकी Negative marking हटा के आप लगभग 130 या 135 के पास में पहुंच जाएंगे। अब ये मैं आपके सामने एक ऐसा एनालिसिस ला रहा हूं जो कि पिछले सालों में 2010, 13, 15 और 16 में पूछे गए क्वेश्चंस के बारे में है। जैसे आप देख सकते हैं साइंस एंड टेक, इस साइंस एंड टेक में 2016 में 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, 15 में 14 क्वेश्चन पूछे गए थे और 13 में 14 और 10 में भी 14। यानी कि साइंस साइंस एंड टेक से हर साल क्वेश्चन की वैल्यूज बढ़ती जा रही है। उसके बाद में और देखेंगे हम लोग ये वाला section Indian and world geography, तो देखो 5, 63, 21, 19, यहाँ पर भी क्वेश्चन की संख्या देख रहे हैं आप इंक्रीज हो रही है, यानी कि लगातार अच्छे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। उसके बाद में इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो 17, 21, 11 और 19 इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इस पूरे पेपर की मैंने यहाँ पर एनालिसिस आपको शो कर रखी है सो that आपको आइडिया मिल सके कि किस वाले सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये हमारे planning में बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि किस तरीके से आपको प्लान करना है। जैसे साइंस एंड टेक आपको बहुत अच्छे से करना है क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं। उसके अलावा आप देखेंगे यूपी स्पेशल में आपके क्वेश्चन 16 क्वेश्चन पूछे गए हैं लगभग, तो इस बार भी उम्मीद है पूछे जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी के 19 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है। इस पूरे exam pattern को, ये जो क्वेश्चन का पैटर्न यहाँ पर आप देख रहे हैं, इसको मैंने दो भागों में डिवाइड कर रखा है। सबसे पहले वो कि हम लोग ये देखेंगे इन सारे सब्जेक्ट में ऐसे कौन से सब्जेक्ट हैं जहां से सॉलिड मार्क्स गेन किए जा सकते हैं कम पढ़ाई करके। आप इस सेक्शन पर देखें मेंटल एबिलिटी, मेंटल एबिलिटी में 10 में 14 और फिर से देख लेते हैं 10 में 14, 13 में 1, 15 में 16 और 2016 में 15 क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं। तो मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन क्या है, सॉलिड मार्क्स हैं, मतलब इसमें गलती नहीं हो सकती, कम समय में आप ज्यादा इसमें स्कोर कर सकते हैं। तो ये मानकर चलिए कि मेंटल एबिलिटी में सॉलिड आपके लगभग 14 मार्क्स आप स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद में देखते हैं यूपी स्पेशल, यूपी स्पेशल में क्या है कि आपके देखो 16 नंबर के क्वेश्चन पूछे गए। अब यूपी में, इसमें यूपी का जीके पूछेगा। अब उसमें तो ज्यादा चेंजेस नहीं होते, फैक्चुअल बेसिस चीजें हैं, मतलब स्टैटिक चीजें हैं, उनको याद किया जा सकता है, फैक्चुअल बेसिस है, तो उसमें लगभग 12 नंबर का आप स्कोर वहां पर कर सकते हैं। उसके अलावा तीसरे नंबर पर देखते हैं कि कौन सी ऐसी चीज है, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन वाले चैप्टर से भी 14 क्वेश्चन, यहाँ से भी आपके फैक्चुअल क्वेश्चंस बनेंगे, मतलब आपका स-, जो एरिया होगा बहुत ज्यादा वाइड नहीं होगा, लेकिन फैक्चुअल क्वेश्चन है, उसमें कंफर्म आपके नंबर आ सकते हैं। तो इन तीनों नंबरों को जोड़ेंगे तो 12 और 10 22, 22 और 4 26 और 10 36, तो यहाँ पर 36 मार्क्स तो आपके बिल्कुल फिक्स हो गए। ये तो मार्क्स आपसे कोई छीन नहीं सकता, ये तो बिल्कुल आपके आने ही हैं। उसके बाद में आपके मेथड ऑफ स्टडी इस बार अब क्या होना चाहिए। देखो आखिरी के दिनों में हमारा मेथड ऑफ स्टडी होना चाहिए question to theory approach. Question to theory approach में क्या होता है कि जैसे जब हमारे पास में बहुत ज्यादा समय होता है तो पहले हम नोट्स पढ़ते हैं, नोट्स खत्म करने के बाद में फिर हम उससे क्वेश्चन पर आते हैं। लेकिन आई होप कि इतने दिनों में आप नोट्स वगैरह सब रिवाइज कर चुके होंगे, तो आखिरी के दिनों में आपको क्या करना है, क्वेश्चन टू थ्योरी अप्रोच में जाना है। यानी कि सबसे पहले आपको क्या करना है कि पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर निकालकर उनकी प्रैक्टिस करना स्टार्ट करना है। तो शुरुआत से आप क्वेश्चन लगाएंगे, कुछ क्वेश्चन आपको आते जाएंगे, जिस भी क्वेश्चन पर आप फंसेंगे या जो क्वेश्चन आपको नहीं आएगा उसी क्वेश्चन से रिलेटेड नोट्स वाली थ्योरी को रिवाइज कर लेंगे। इससे क्या होगा कि कम समय में ज्यादा आपकी तैयारी हो जाएगी। अदरवाइज आप नोट्स रिवाइज करते रहेंगे बार-बार तो आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी, ठीक है। उसके बाद में एक्सीडेंटल अप्रोच का, अ, यूज करना हमें। एक्सीडेंटल अप्रोच क्या होता है कि जैसे मान लो आप डेली किसी प्लेस ए से बी पर डेली आपका आना जाना है, आप डेली इस रास्ते पर जाते हैं, लेकिन आपसे अगर कोई पूछे कि रास्ते में कोई जीरोक्स की शॉप है वो कहाँ पर है, तो हो सकता है आपने उस शॉप को कभी नोटिस ना किया हो, लेकिन वो उसी रास्ते पर लाई करती है। लेकिन मान लीजिए आपका इसी शॉप के सामने एक्सीडेंट हुआ हो किसी दिन, तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा कि आपका जीरोक्स वाली शॉप के सामने एक्सीडेंट हुआ था। यानी कि मैसेज हमें क्या मिला, एक्सीडेंट होने पे हमें वो चीज याद हो गई। इसी तरीके से यही अप्रोच हमें अपने क्वेश्चन में अप्लाई करनी है कि हम क्वेश्चन से अपना एक्सीडेंट करवाएंगे, मतलब हम थ्योरी वाले रास्ते पर बार-बार नहीं चलेंगे कि बार-बार उसी थ्योरी को पढ़ रहे हैं लेकिन क्वेश्चन हमें क्लियर नहीं हो रहा है। हमें क्या करना है, हमें अपने क्वेश्चन से एक्सीडेंट कराना है। वो कैसे होगा कि हम अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन करेंगे और जब उन क्वेश्चन से आपका सामना होगा तो उसमें आप फंसेंगे, तो वो हमेशा के लिए आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। और जैसे किसी क्वेश्चन में डाउट आता है तो आप सीधे नोट्स को रेफर कर सकते हैं।
उसके बाद में देखते हैं कि आपका जो इंडियन हिस्ट्री वाला पोर्शन है वो कहाँ से आपको कवर करना है कि आप एंशियंट वाला जो पोर्शन है वो सिक्स टू ट्वेल्व एनसीईआरटी से कवर कर सकते हैं। मेडिवल हिस्ट्री वाला पोर्शन मैंने आपको बताया था कि स्पेक्ट्रम प्लस घटना चक्र से रिवाइज कर सकते हैं और मॉडर्न हिस्ट्री भी यहाँ से कवर कर सकते हैं। तो देखो, यहाँ पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पिछले सालों में एंशियंट और मॉडर्न हिस्ट्री से पूछे गए थे, तो इन दोनों पोर्शन को सबसे पहले कंप्लीट करना, बाद में समय मिले तो मेडिवल पर आप जाना। और लास्ट के दिनों में ज्यादा से ज्यादा कोशिश करना कि आप जितने ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर पाओ। क्वेश्चन पेपर आपको कैसे सॉल्व करने हैं, कहाँ से करने हैं, वो मैं आपको अभी बताता हूँ। देखो, यहाँ पर हम लोग चलते हैं सीधे इस वाले टॉप स्लाइड पर। तो देखो, मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आपके जितने भी सब्जेक्ट हुए, हिस्ट्री हुई, ज्योग्राफी हुआ, पॉलिटी हुआ, साइंस हुआ, इकोनॉमी हुआ, पॉपुलेशन, यूपी स्पेशल, इनके प्रीवियस ईयर पेपर जो आते हैं वो घटना चक्र नाम से एक बुक में आते हैं। तो सारे सब्जेक्ट की घटना चक्र लेने का मतलब है कि सारे सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको सॉल्व कर डालने हैं, सो that आपके लास्ट मोमेंट पे ज्यादा से ज्यादा तैयारी हो सके। और जब किसी क्वेश्चन में आप फंसेंगे तो आपको रेफरेंस बुक कौन कौन सी यूज करनी है वो भी मैं आपको ये बता देता हूं। यहाँ पर रेफरेंस बुक आपको कौन कौन सी, जैसे इंडियन नेशनल मूवमेंट के जो क्वेश्चन आते हैं उसके लिए आप स्पेक्ट्रम रेफर कर सकते हैं। उसके अलावा Indian agriculture commerce and trade के लिए six to twelve NCERT plus Mahesh Barnwal की बुक फॉलो कर सकते हैं। और इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए आप माजिद हुसैन की बुक फॉलो कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। बाकी आपको इकोनॉमी और कल्चर की अगर बात करें तो इसके स्टैटिक जीके वाला पोर्शन नहीं पढ़ना है, ज्यादातर क्वेश्चन आपके इकोनॉमी और कल्चर के करंट से ही पूछे जाएंगे। तो एक अच्छी मैगजीन से आप करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं, और चाहे तो घटना चक्र की जो करंट अफेयर्स की बुक आती है उससे आप अपना करंट वाला पोर्शन कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद में देखो फिजिक्स, जो जनरल साइंस के क्वेश्चन आएंगे, जैसे फिजिक्स हो गई, केमिस्ट्री हो गई, बायोलॉजी हो गई, ये आप परीक्षा वाणी और घटना चक्र इन दोनों से छोटी सी पतली सी बुक है, इन दोनों से कंप्लीट कर सकते हैं, उसी से कवर हो जाएगा। रही बात इंडियन पॉलिटी की, तो ज्यादा से ज्यादा आपको घटना चक्र सॉल्व करनी है आखिरी के दिनों में क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। लेकिन अगर किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप लक्ष्मीकांत फॉलो कर सकते हैं इंडियन पॉलिटी के लिए। बाकी हिस्ट्री मैंने आपको कवर करा ही दिया है। इस तरीके से इस अप्रोच से अगर आप पढ़ेंगे तो लास्ट के दिनों में ज्यादा से ज्यादा तैयारी हो पाएगी कम दिनों में। और इसके बाद में इस cutoff को आपको माइंड में रखना है। हिंदी वाले पोर्शन को और बता देता हूं, ये जो आपका हिंदी वाला पोर्शन आएगा वो एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। ये देखिए हिंदी में क्या होगा कि हिंदी का जो पेपर टू होगा, अपोजिट्स यानी कि शब्द विलोम आएंगे दस नंबर के, सेंटेंस एंड करेक्शन दस नंबर का, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आएगा टेन वर्ड्स का, same uses ten word noun as defined by the adjective and एडजेक्टिव्स टेन वर्ड्स का, सिनोनिम्स आएंगे टेन वर्ड्स के। तो ये बहुत ही आसान होता है। इसको आपको पढ़ना कहाँ से है, आप हिंदी के लिए नालंदा पब्लिकेशन की या पृथ्वीनाथ पांडे बुक रेफर कर सकते हैं, या हरदेव बाहरी की भी बुक ले सकते हैं, वो बेस्ट रहेगी। इसके अलावा देखिए प्रैक्टिस के लिए आप आदित्य पब्लिकेशन की बुक से प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि हरदेव बारी वाली बुक में थ्योरी वाला पोर्शन ज्यादा दे रखा है, प्रैक्टिस क्वेश्चन की आपकी यहाँ से होगी। इसके अलावा रही बात जो मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन है, मैंने बताए थे जो आपको कवर करने हैं, यहाँ पर बताए थे, इसमें से आपका पूरे हंड्रेड परसेंट स्कोर आपको करना है। और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप मेरे कोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं। मैंने इस पर बहुत सारे कोर्सेज बना रखे हैं। Unacademy पर आप जाएंगे तो मेरा प्रोफाइल इस तरीके से आपको दिखेगा, Saurabh Gupta, आप मेरे इस नाम से मुझे सर्च कर सकते हैं Unacademy पर, और यहाँ पर फॉलो बटन का क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैंने आपके लिए मेंटल एबिलिटी के पूरे लेसन्स बना रखे हैं सो दैट आप उसमें हंड्रेड परसेंट स्कोर कर पाए। तो जल्दी से जाकर वो वाला पोर्शन भी कंप्लीट कर लीजिए सो दैट आप पहले अटेम्प्ट में ही इस एग्जाम को क्वालिफाई कर लें। Thanks for watching this video.